नमस्कार दोस्तों मैं रवी गुमार टेक्नो मोंड इस्टी इंडिस्री नियो देली से आज लेकर आए हैं हम बल्क मिल कूलर 1500 लीटर में अब देख सकते हैं यह डी शेप में हैं डबल कंपार्टमेंट है और इसका जो कंपार्टमेंट है वह हजार लीटर और पांसो रीटर का है इसमें आप देख सकते हैं और इसमें दो कंप्रेशर लगे हुए है हजार लीटर के लिए इसमें हमने धाईटन का कंप्रेशर लगाया है और पांसो रीटर के लिए देटन का और यह है मारा कंट्रोल पैनल इसमें दो सब जीरो है दोनों का टेंपरेशर शो कर रहा है दोनों आटोमेटिक और मैनुवल है यह हमारा ओटोमेटिक कंट्रोलर प्लस यह आप देखे थे हैं बढ़ियां फिनिसिंग के साथ में यह वीमसी है और यह हमारा जो डगकन है यह हमने इसको उठाया यह आईडोलिक बेस है और इसमें डबल जैकेट का डगकन है यह डबल जैकेट इंसुलेटेड डगकन और यह रहा है इसमें हमने पानी डालके टेस्टिंग के लिए डाला हुगा अपनियां कूलिंग दे रहा है और यह हमारा 500 लीटर का कंपार्टमेंट है कि देख सकते हैं यह हमारी बीमसी है 1500 लीटर की इसकी कंप्रेसर चालू हो गए है कि आते हैं जाल की कम्राशका के यहाल क्प्राशक हो नच भाल को Like कि पत्त्क धिए कर वस्ट्राशक है कि देख से झाले हैं बाठी के लाय का वहा हुछक हुग कि झाल भ्राशक बैसक्षपक है लुबटे और भान में जने टीखबत Baum इसका वाल है मिल के लिए यह हमारी BMC है बैक साइट से बड़ियां क्वालिटी में बनाया हुआ है अगर इसमें पावर्स जो है आप चाहे तो थ्री फेस ले सकते हैं और चाहे तो सिंगल फेस ले सकते हैं तोनों में अवेलबल है और यह टेक्नो मोल्डिस्टी इन निस्टी से बनाया हुआ है इससे परचेज करने के लिए इसकी डीटेल जानने के लिए आप हमें दिये गए नीचे नंबरों पर कॉल कर सकते हैं और हम आपको सारी डीटेल परवाइट कर देंगे थैंक यू सो मच